नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top. मैं हूं आपके साथ अमृता पांडे। बिहार के सरकारी स्कूलों में मिड डे मील योजना को लेकर बड़ी खबर सामने आई है। आपको बता दें कि बिहार में ठंड का मौसम चल रहा है, ऐसे में बच्चों को स्कूल जाने में काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इस दौरान शिक्षा विभाग ने एक नया निर्देश दे दिया है, जिसमें साफ तौर पे कहा गया है कि बच्चों को मिड डे मील योजना के साथ अब जब तक ठंड की स्थिति ऐसी बनी हुई है, यानी कि आज 27 तारीख से लेकर 17 जन फरवरी तक बच्चों को मिड डे मील योजना में पाँच दिनों तक अंडे का बच्चे को अंडे खिलाने हैं और इसके साथ साथ मौसम के हिसाब से जो मौसमी फल होते हैं वो भी देना है। आपको बता दें कि ठंड का मौसम चल रहा है, ऐसे में स्कूली बच्चों को स्कूल जाने में काफ़ी परेशानी हो रही है। बच्चे सुबह ठंड में स्कूल जाते हैं, दिन भर स्कूल में रहते हैं और शाम शाम को ठंडी हवाओं के बीच ही वो घर आते हैं। ऐसे में उनके इम्यून सिस्टम से लेकर बाकी जो भी शरीर की स्थिरता है सब प्रभावित होती है। ऐसे में शिक्षा विभाग स्कूल बंद नहीं करेगी, इसको लेकर भी निर्देश लगातार कई दिनों से जारी किया गया था, लेकिन अब स्कूल को खोल दिया गया है और बच्चों को विशेष सुविधाएं दी जा रही है। इसको लेकर Kk Pathak ने सभी डीपीओ को पत्र भेजा है। पत्र में साफ तौर पे कहा गया है कि जो बच्चे शाकाहारी हैं उन्हें मौसमी फल दिए जाएं और बाकी के जो बच्चे हैं उन्हें सप्ताह के पाँच दिन अंडा दिया जाए। सुबह में स्कूल जाना बच्चों के लिए काफ़ी कष्टदायक हो रहा है। दिन भर ठंड में स्कूल में बच्चे बैठे रहते हैं और शाम को घर आते हैं, ऐसे में उन्हें ठंड लग सकती है। इस बीच सरकार ने इन बच्चों को ठंड से कुछ राहत दिलाने की सोची है। आपको बता दें कि एमडीएम निदेशक मिथिलेश मिश्रा ने बिहार के सभी एमडीएम डीपीओ को एक पत्र भेजा है, जिसमें साफ तौर पे कहा गया है कि राज्य के प्रारंभिक और मध्य विद्यालयों में मदरसा संस्कृति स्कूलों में कक्षा एक से आठ तक के बच्चों को मिड डे मील योजना के तहत भोजन उपलब्ध कराया जाता है। और इसके साथ साथ आपको बता दें कि इन बच्चों को एमडीएम के तहत सप्ताह के सातों दिन तक बच्चों को एमडीएम के तहत सप्ताह में एक दिन पहले अंडा और मौसमी फल दिया जाता है, लेकिन ठंड को देखते हुए विभाग ने पाँच दिनों तक बच्चे को अंडा और मौसमी फल देने का निर्णय लिया है। एमडीएम निदेशक ने सरकारी स्कूल के बच्चों को 27 जनवरी से 17 फरवरी 2024 तक मौसमी फल और अंडा देने का निर्देश दिया है। ये सुविधा मेनू के अतिरिक्त दिया जाना है। निदेशक ने क्लियर किया है कि बच्चों को एक अंडा संपूर्ण देना है। उन्होंने कहा कि 4 जनवरी 2024 को पत्र भेजकर अंडा का कीमत छः रुपया निर्धारित किया गया था। ये दर फरवरी तक यही रहेगा। सप्ताह के अतिरिक्त पाँच दिनों तक अंडों की कीमत जो है वो स्कूलों में अतिरिक्त दिया जाएगा। उन्होंने सभी डीपीओ को इस निर्देश का पालन सुनिश्चित करने और इसका नियमित निरीक्षण करने का भी आदेश जारी किया है। तो आपको बता दें कि स्कूल में बच्चों को सही तरीके से पढ़ाई करने और सुरक्षित रहने के लिए शिक्षा विभाग ने एक पहल शुरू किया है, जिसमें अब बच्चों को एमडीएम की जो भी सूची है उसके अतिरिक्त अंडे और मौसमी फल दिए जाएंगे। पहले सप्ताह में एक दिन बच्चों को अंडे दिए जाते थे, लेकिन अब ठंड को देखते हुए एमडीएम डीपीओ को एक पत्र भेजा गया है, जिसमें साफ तौर पे बताया गया है कि सप्ताह के पाँच दिन तक बच्चों को अंडे दिए जाएं और इसके साथ साथ जो बच्चे शाकाहारी हैं, अंडा नहीं खाते हैं, उनके लिए मौसमी फल की भी व्यवस्था की जाए। आपको बता दें कि पहले से जो अंडे का दर तय किया गया था शिक्षा विभाग के द्वारा वो छः रुपया प्रति अंडा था और अभी भी उस दर को वही रखा गया है। एमडीएम के अतिरिक्त इन सभी खर्च को अलग से शिक्षा विभाग स्कूलों में मुहैया कराएगी। तो फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। तमाम ऐसे अपडेट्स के लिए The Bihar Top को फॉलो करें। धन्यवाद।